मुस्लिम पुलिस वाले ने बचाई मासूम बच्ची की जान, पूरे भारत में हो रही सराहना। हर साल की तरह इस समय रमजान का महीना चल रहा है। यह व्रत हर मुसलमान भाई करता है। उन्हीं में से एक समीर बाग सिराज ने भी एक महीने का उपवास रखे है, लेकिन अपने कर्तव्यों का पालन पुलिस की ड्यूटी को करते हुए उन्होंने warje ब्रिज पर एक कार दुर्घटना में बुरी तरह से घायल हुई आठ वर्षीय बच्ची को अपने कंधे पर उठा लिया और उसकी जान बचाने के लिए उसे अपनी गोद में उठाकर अस्पताल और दौड़ने लगे। बुरी तरह से ट्रैफिक जाम होने की वजह से किसी भी प्रकार की गाड़ी की आवाजाही बंद थी, इसलिए उन्होंने बच्ची को उठाया और दौड़ने लगे। बच्ची का ज्यादा खून बहने की वजह से उसकी जान बचा पाना नामुमकिन सा लग रहा था, लेकिन एक मुस्लिम योद्धा समीर ने मासूम बच्ची को अस्पताल में कराया, जिसके बाद बच्ची की जान बचाई जा सकी। उनके इस सराहनीय काम की वजह से पूरे भारत में उनकी वाहवाही हो रही है, काफी सराहना हो रही है। इस काम को अंजाम देकर उन्होंने एक सच्चे मुस्लिम की पहचान को सामने रखा। Mumbai Pune के warje पुल पर यात्रा करते समय कार को पीछे से एक ट्रक ने टक्कर मार दी। हादसे में मनोज, उसकी पत्नी और दो बच्चे बुरी तरह से घायल हो गए। बच्ची की तबीयत खून ज्यादा बहने की वजह से सीरियस थी। हादसे से सड़क पर जाम लग गया। इस दौरान trafficpolice अधिकारी समीर बाग सिराज वहां ड्यूटी पर थे। वहां के हालात को देखते हुए समीर खून से लथपथ एक आठ साल की बच्ची को कंधे पर उठाकर अस्पताल की तरफ दौड़े। बच्ची की जान बच गई और मनोज पुराणिक परिवार ने उनका विशेष आभार व्यक्त किया। समीर बाग सिराज से बात करते हुए उन्होंने कहा, मैंने Mumbai Pune highway warje bridge के पास ड्यूटी के दौरान एक दुर्घटना देखी। गाड़ी को करीब से देखने पर पता चला कि चार लोग घायल हो गए। कुछ गलत हो गया। फिर मैं आठ साल की बच्ची को इलाज के कुछ दूर तक उसे लेकर दौड़ा। फिर रास्ते में एक रिक्शे वाले ने हमें देखा तो, तो मुझे रिक्शे में बिठाकर हॉस्पिटल ले आया। हम एक रिक्शा चालक की मदद से अस्पताल पहुंचने में सफल रहे। उन्होंने कहा कि वह संतुष्ट हैं कि बच्चे की जान बच गई और अगर समाज में ऐसी घटनाएं होती हैं तो नागरिकों को आगे आने की जरूरत है। Rangrez ki Awaz news को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं कि आप समीर सिराज के बारे में क्या कहते हैं।